ऑडियो नंबर टू। शिक्षितों और अशिक्षितों में यदि इस प्रकार की भावनाएँ जगाई जा सकें तो हर किसी का ध्यान प्रौढ़ शिक्षा पर केंद्रित हो सकता है। फिर दोनों पक्ष एक दूसरे को अपने आप ढूंढ लेंगे। इस प्रकार प्रौढ़ शिक्षा अभियान का शुभारंभ करना और उसे गति देना चाहिए। सर्वप्रथम अपने घर में निकटवर्ती संपर्क में रहने वाले व्यक्तियों को मनोवैज्ञानिक कुशलता के साथ पढ़ने के लिए प्रेरित किया जाए। शिक्षा की आवश्यकता समझते हुए भी बहुत से लोग संकोच, झिझक और लज्जा अनुभव करने के कारण आनाकानी करते हैं। इस स्थिति में उनके सम्मान की रक्षा करते हुए विनय, अनुनय और प्रेम भरे आग्रह द्वारा घुमा फिराकर तैयार कर ही लेना चाहिए। निरक्षरता निवारण के लिए गली मोहल्लों में हर जगह प्रौढ़ पाठशालाएँ चलाने का उपक्रम प्रारंभ किया जाए। बड़ी उम्र के लोगों को प्रायः काम धंधे में व्यस्त रहना पड़ता है। उन्हें काम से फुर्सत पाने और भोजन आदि से निवृत्त होने में प्रायः शाम के सात आठ बज ही जाते हैं। उसके बाद दो घंटे के लिए प्रौढ़ पाठशालाएँ आसानी से चलाई जा सकती हैं। इसी तरह महिलाओं को प्रायः अपराह्न समय अवकाश मिलता है। उनके लिए भी दो तीन घंटे की प्रौढ़ शिक्षा का प्रबंध किया जाना चाहिए। यह प्रौढ़ पाठशालाएँ व्यक्तिगत रूप से भी चलाई जा सकती हैं और सामूहिक रूप से भी। शिक्षण की व्यवस्था कहाँ, कैसे बनाई जाए, यह स्थानीय स्थिति के अनुसार निर्धारित करना चाहिए। निरक्षरता को देश, जाति और समाज के माथे पर लगा कलंक समझकर उसे हटाने, मिटाने के लिए हर जागरूक व्यक्ति को प्रयत्न करना चाहिए। इसकी आवश्यकता और महत्व समझकर प्रत्येक व्यक्ति अपनी स्थिति और सामर्थ्य के अनुसार प्रयत्न करे तो अपना देश शीघ्र ही उन्नत राष्ट्रों की पंक्ति में पहुँच सकता है। ग्रामीणों की मनोरंजन समस्या का हल। एक रास्ता सभी परिस्थितियों में उबाऊ होती है। रोटियाँ तो हम रोज खाते हैं। यदि उनके साथ सब्ज़ी रोज की रोज एक ही खाई जाए तो जल्द ही रोटी से भी मन ऊब जाए। पर सब्ज़ी या दाल बदल बदल कर रोटी के साथ खाई जाए तो एक रास्ता मिट जाती है। काम धंधे में लगे लोगों को प्रायः एक निर्धारित दिनचर्या बितानी पड़ती है। भले ही यह अस्त व्यस्त हो या सुव्यवस्थित, पर उसके कारण एक रास्ता पैदा हो जाती है। उसे तोड़ने के लिए अवकाश मनाने से लेकर पर्व त्योहारों का आयोजन करने तथा विभिन्न व्यवस्थाएँ हैं।
इस एक रास्ता के साथ साथ आज का जीवन भी जटिलतम होता जा रहा है। हमारी आवश्यकताएँ तो बढ़ती जाती हैं, किंतु उनकी पूर्ति के साधन अपर्याप्त हैं। फलतः परेशानियाँ उत्पन्न होती हैं, चिंता और मानसिक तनाव बढ़ता है, जिसका स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। इन्हीं चिंता और तनावों से छुटकारा पाने के लिए मनोरंजन की आवश्यकता अनुभव की जाती है। जैसे जैसे मनुष्य का जीवन जटिल हो रहा है वैसे वैसे मनोरंजन की ओर भी लोगों का झुकाव बढ़ रहा है। यही कारण है कि शहरों में सिनेमागृह, थिएटर, नाचघर, होटल, पार्क आदि की संख्याएँ बढ़ती जाती हैं। यह तो हुई शहरों की बात। गाँव में मनोरंजन की बड़ी समस्या है। सामान्य दृष्टि से देखा जाए तो वहाँ न सिनेमा घर है और न थिएटर। पार्क, होटल और नाच घर तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन हमें यही नहीं मान लेना चाहिए कि मनोरंजन का इतना भर ही मतलब है। मनोरंजन के स्वस्थ साधन अन्य भी हैं, पर गाँव में उनका भी अभाव है। ग्रामीण जनता का सामान्य जीवन देखें तो सुबह से शाम तक वह बहुत नीरस, शुष्क और थका देने वाला होता है। शारीरिक थकान तो रात की गहरी नींद से दूर हो जाती है, पर मानसिक ताजगी और नया उत्साह तो केवल स्वस्थ मनोरंजन द्वारा ही संभव हो सकता है। फिर वह सूर्योदय और सूर्यास्त, हरे भरे मैदान और फूलों फलों से लदे वृक्ष के तन्मय निरीक्षण के रूप में हो या बहते हुए झरने के संगीत के रूप में अथवा सहगान, संगीत, गीत, नृत्य आदि के रूप में। ग्रामीण जनता के पास प्रकृति प्रदत्त इन मनोरंजन साधनों के उपयोग की न तो सूझ है और न दिशा। ग्रामीण स्त्रियों तथा लड़कियों के संबंध में तो स्थिति और भी विचित्र है। वे दिन भर कठिन परिश्रम करती हैं, लेकिन मकान की चार दीवारी में कैद होकर। ग्रामीण मनोरंजन की समस्या किसी छोटे मोटे वर्ग की समस्या नहीं है। यह भारत की 80 प्रतिशत जनता की समस्या है, जो देश भर के छह लाख गाँवों में रहती है। इतने बड़े जन समुदाय की इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए हमें विचार करना चाहिए। पहली बात तो यह है कि अधिकांश ग्रामीणों के लिए मनोरंजन कोई अर्थ नहीं रखता है। वह एक व्यर्थ का कार्य है। यहाँ तक कि गाँव के बच्चे जब अपनी बाल सुलभ सूझबूझ से उल्लास की आकांक्षा को तृप्त करने के लिए खेलने कूदने को निकल पड़ते हैं तो माँ बाप उन्हें डपट कर किसी काम में व्यस्त कर देते हैं।
युवकों और प्रौढ़ व्यक्तियों के लिए तो आपस में मिलजुल कर बैठना भी समय गंवाना लगता है। सर्वप्रथम तो ग्रामीणों को मनोरंजन का महत्व समझाया जाना चाहिए। मनोरंजन शारीरिक कुशलता, नैतिक तथा मानसिक स्वास्थ्य में वृद्धि करता है। मनोरंजन का अर्थ है मन को विश्राम देना। कहा जा चुका है कि सोने से शारीरिक थकान तो दूर हो सकती है, पर मन उसी धार में दौड़ता रहता है जिसमें कि दिन में दौड़ रहा था। मन की यह दौड़ तब तक नहीं रुकती जब तक कि उसे विश्राम न मिले। दिन भर के काम की चिंता, विचार और उधेड़बुन रात में चलती रहती है। शरीर तो सोकर अपनी थकान दूर कर लेता है, पर मन दौड़ता ही रहता है और परिणाम स्वरूप उसकी थकान दूर होने का अवसर ही नहीं आता। एक मनोविज्ञानवेत्ता की राय में ग्रामीण जनता में सोच विचार के अभाव का कारण अशिक्षा उतना नहीं है जितना मन को विश्राम न मिलना। थका हुआ शरीर जिस प्रकार कोई नया काम करने में असमर्थ हो जाता है, उसी प्रकार थका हुआ मन और बुद्धि किसी दिशा में सोच विचार करने से इनकार कर देती है। यही कारण है कि गाँव में ज़्यादा अंधविश्वास, कूपमंडूकता और संकीर्णता पाई जाती है। इसका एक उदाहरण अशिक्षित शहरी जनता का देखा जा सकता है। उनमें अपेक्षाकृत अधिक विचारशीलता और कम अंधविश्वास होता है। इसका यही कारण है कि उपलब्ध मनोरंजन के साधनों से लाभ उठाकर वे अपने मन के तार ढीले कर लेते हैं और कुछ देर के लिए ही सही बौद्धिक तनाव से मुक्त होकर ताजगी प्राप्त कर लेते हैं। प्रचलित मनोरंजन के साधनों का उपयोग इतना तो लाभ पहुँचा ही देता है। उनके हानि लाभों का हिसाब अलग है। यदि मनोरंजन रचनात्मक हो तो न केवल लाभदायक परिस्थितियाँ ही बनती हैं, वरन वह व्यक्तित्व के विकास में असाधारण रूप से सहयोगी भी होती हैं। प्रख्यात विद्वान एम चौबे के अनुसार रचनात्मक मनोरंजन द्वारा हमारा व्यक्तित्व अपनी अधिक संपूर्ण अभिव्यक्ति के नए माध्यम खोज निकालने के लिए विविध प्रकार के रूप धारण करता है। उदाहरण के लिए सामान्यतः लोगों में आत्मविश्वास का अभाव रहता है। अधिकांश व्यक्ति इसी कारण असफल भी होते हैं। इसके विपरीत खेल कूद की मैत्रीपूर्ण प्रतियोगिताएँ आयोजित की जाएँ तो उनमें जीतने और सफलता प्राप्त करने से आत्मविश्वास की भावना उत्पन्न होती है। इन क्रियाकलापों में जो लोग भाग लेते हैं, उनमें स्थिरता और संतुलन भी आता है तथा जीवन के प्रति व्यक्ति का दृष्टिकोण भी स्वस्थ होता है। इस प्रकार मनोरंजन की उपयोगिता और महत्व असंदिग्ध है। इसके बाद गाँव में मनोरंजन के कौन से साधनों के उपयोग की संभावनाएँ आसानी से साकार हो सकती हैं, यह देखना है।
बेशक वहाँ सिनेमा, नाचघर, पार्क, थिएटर जैसी व्यवस्थाएँ नहीं की जा सकती और लंबे अनुभवों के बाद हज़ारों विचारशील व्यक्ति इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि प्रस्तुत क्षेत्रों में घुस पड़ने वाली व्यावसायिक प्रवृत्तियों के कारण इनसे लाभ कम और हानि ही अधिक होती है। ये साधन और व्यवस्थाएँ महँगी भी कम नहीं। अतः आसानी से उपलब्ध होने जैसे साधनों को खोजना, तलाशना चाहिए। ग्रामीण जनता की मनोरंजन की व्यवस्था और कार्यक्रमों में भिन्न भिन्न आयु तथा रुचि के व्यक्तियों को ध्यान में रखना आवश्यक है। एक ही तरह के साधन या व्यवस्था से सभी का काम चल जाएगा, ऐसा सोचना गलत है। जैसे किसी व्यक्ति को संगीत बहुत प्रिय है और किसी के लिए यह व्यर्थ ही गला फाड़ना है। किसी के लिए खेलकूद बड़ा रस देने वाला काम है और किसी का मन ही नहीं है कि वह खेलने कूदने में आनंद अनुभव कर सके। सबकी रुचियाँ भिन्न भिन्न होती हैं। जिसकी रुचि जिस मार्ग में न हो, उस पर ज़बरदस्ती वह काम लादना या उस दिशा में लगाना उबाऊ परिस्थितियाँ पैदा कर देगा और उस मनोरंजन का उद्देश्य पूरा होना तो दूर रहा, उल्टे परिणाम उत्पन्न होने लगेंगे। प्रत्येक वय और प्रत्येक स्थिति के व्यक्ति को उसके उपयुक्त मनोरंजन, विद्या का मार्गदर्शन करना बड़ी सूझबूझ का काम है। अतः उपयुक्त यही है कि संभावित सभी प्रकार के साधन बता दिए जाएँ, मनोरंजन का महत्व समझा दिया जाए और फिर उनसे लाभ उठाने की प्रेरणा दी जाए। गाँव में हर समय और आसानी से उपलब्ध होने जैसा सबसे सरल साधन है प्रकृति का वैभव। प्रकृति की सुंदरता अनंत और अनिर्वचनीय है तथा जिनकी उसमें रुचि हो उन्हें इससे अवश्य लाभ उठाना चाहिए। कहा जा सकता है कि ग्रामीण जन वैसे ही प्रकृति के निकट रहते हैं। उन्हें प्रकृति के आंचल की छाया चाहे अनचाहे और जाने अनजाने तो मिलती ही रहती है। फिर उसके लिए अलग से समय लगाने की क्या आवश्यकता? प्रकृति का वातावरण निसंदेह अपनी विशिष्टताओं से ग्रामीण जनों को लाभ पहुंचाता रहता है और उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। पर मानसिक जगत में तो उसका प्रभाव तभी हो पाता है जबकि उसे वहाँ तक प्रवेश करने दिया जाए। हम देखते हैं कि सड़क पर चलते समय हमारी आँख कई दृश्यों और व्यक्तियों को देखती है, पर उनकी छाया क्षण भर हमारे मन मस्तिष्क पर पड़ती है और तुरंत ही मिट जाती है। जिन लोगों को हम मन और बुद्धि की उपस्थिति में देखते हैं, उनका स्मरण प्रभाव अधिक समय तक रहता है।
प्राकृतिक सुंदरता का लाभ तभी मिल सकता है जबकि उनमें रस लिया जाए, तन्मयतापूर्वक उनका अवलोकन किया जाए, उन्हें देखकर भावनाएँ उत्पन्न हों, उन्हें देखकर आनंद की अनुभूति हो। प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद उठाने की उन्हें रुचि हो और जिन्हें न हो वे लोग खेलकूद से भी मनोरंजन कर सकते हैं। खेलकूद में भी मानसिक क्रिया का योग होता है। यह क्रिया कुछ खेलों में तीव्र होती है और कुछ में एकदम मंद। शतरंज, ताश, गोली आदि के खेलों में उन्हें मंद रूप में देखा जा सकता है। उसमें उधेड़बुन और सूझबूझ का इतना सूक्ष्म उपयोग होता है कि अधिक समय तक यदि उनमें व्यस्त रहा जाए तो काम की सी थकान अनुभव होने लगती है। इसके विपरीत कबड्डी, खो खो, तैराकी जैसे खेलों में शरीर भी सक्रिय होता है और मानसिक तनाव भी दूर होता है। इस प्रकार का सक्रिय मनोरंजन निष्क्रिय मनोरंजन की अपेक्षा अधिक ताजगी व उल्लास प्रदान करता है। इनकी प्रतिस्पर्धा, प्रतियोगिताओं के आयोजन प्रतियोगिताओं को अपना कौशल प्रदर्शित करने की प्रेरणा देते हैं। इनके साथ ही साथ विशिष्ट शौक, जिन्हें हॉबी कहा जा सकता है, भी मनोरंजन के कार्यक्रमों में सम्मिलित किए जा सकते हैं। शाक सब्जी उगाने, लकड़ी का काम करने, खिलौने बनाने, कताई बुनाई, मधुमक्खी पालन और जानवरों के पालने के कार्य आर्थिक दृष्टि से भी लाभदायक हैं और मनोरंजन के लिए भी उपयोगी। गाँव में सिनेमा थिएटर भले ही न बनाए जा सकें, पर कला मंचों के गठन की प्रेरणा तो दी जा सकती है। कुछ लोग मिलकर कला मंडलियाँ गठित कर लें और समय समय पर प्रेरणाप्रद नाटक, प्रहसन, गीत, नाट्य आदि के कार्यक्रम आयोजित करते रहें, जिनसे मनोरंजन के साथ साथ सत्प्रेरणाओं के जागरण का कार्य करते हुए एक पंथ दो काज वाली कहावत चरितार्थ की जा सकती है। कला मंचीय कार्यक्रमों के साथ साथ मिलजुल कर बैठकर गीत संगीत, गाने बजाने, कथा कहानियाँ कहने सुनने आदि कितने ही कार्यक्रम हैं जिन्हें यदि संपन्न किया जाता रहे तो मेल जोल की भावना तो बढ़ती ही है, लोगों के व्यक्तिगत विकास की प्रेरणा और अपनी क्षमताओं को बढ़ाने का प्रोत्साहन भी मिल सकता है। पर्व त्योहारों पर विचारशील लोग कुछ समय निकालकर यदि प्रतियोगिताओं या कार्यक्रमों के आयोजन करें तो ग्रामीण जनता के लिए मनोरंजन की सुविधा न मिलने की शिकायत ही मिट जाएगी। इस तरह से कितने ही मनोरंजन के कार्यक्रमों का प्रचलन ग्रामीण वातावरण में किया जा सकता है। शहरी जनता को जहाँ मनोरंजन के कारण उनके कई कुसंस्कार भी अपने अंतःकरण में पालने पड़ते हैं, ग्रामीणों के लिए इस प्रकार के स्तरीय मनोरंजन में ऐसी कोई संभावना नहीं है।
अब प्रश्न उठता है कि इस तरह के कार्यक्रमों का प्रचलन कौन करे और गाँव वालों को स्वस्थ मनोरंजन के महत्व से कौन अवगत कराए तो दृष्टि भावनाशील सेवा भावियों पर ही जा टिकती है। पर उनके जिम्मे यह कोई कठिन कार्य नहीं है। ग्रामीणों को मनोरंजन की आवश्यकता समझाते हुए वे दिशा निर्देश भर कर दें तो काफ़ी प्रयोजन पूरा हो सकता है। इससे मेहनतकश एवं ग्रामीण जनता और भी स्वस्थ एवं ताजगी से काम करेगी तथा नई पीढ़ी के मानसिक विकास, बौद्धिक व नैतिक विकास का पथ प्रशस्त होने में भी सहयोग मिलेगा। हैं, जिन्हें यदि संपन्न किया जाता रहे तो मेलजोल की भावना बढ़ती ही है, लोगों के व्यक्तित्व विकास की प्रेरणा और अपनी क्षमताओं को बढ़ाने का प्रोत्साहन भी मिल सकता है। पर्व त्योहारों पर विचारशील लोग कुछ समय निकालकर यदि प्रतियोगिताओं या कार्यक्रमों के आयोजन करें तो ग्रामीण जनता के लिए मनोरंजन की सुविधा न मिलने की शिकायत ही मिट जाएगी।